बीजेपी वो नाग है वो नाग बनता जा रहा है राजनीती में कि अगर आप उसके साथ सलग न होंगे तो वो आपकी को सबसे पहले निगलेगा जिस हर्याना को आप बेरोजगारी में सबसे उपर ले आए जब रोजगार मांगा वहां के बच्चों ने तो आपने का चंद्रियान चार पर जाएगा विमान उस पर बिठा देंगे अब वो फैसला करेंगे भारतिये जन्ता पाटी का हाई एवरिवन आप जब लोगा फिर से एक नए वीडियो में स्वागत है दोस्तो हर्याना में बीजेवी पार्टी ने सीयम बदल दिया है यू बदला क्या है वो वज़ा ये सवाल मीडिया को बीजेवी पार्टी के प्रवक्ता से पूछना चाहिए और गोदी मीडिया की एंकर अंजनाव कश्यप ने ये सवाल पूछा लेकिन डिवेट के बीच में और वो भी डरते डरते और जो जवाब सुधा शुत्रिवेद जी ने दिया वो मुझे हजम नहीं हुआ लेकिन सुप्रिया शिर्णत ने बीजेवी पार्टी के सीम बदलने की पूल खोल दी तो इस मज़दार वीडियो में अंतक बने रही है और चैनल को सब्सक्राइब ज़रू करिए तो चलिए शुरू करते हैं उनकी दलील है कि हम घैर पारम पर एक राजनीती करते हैं और इस राजनीती के तहत हमें जो स्ट्राटीजी सही लगी उसके साथ हम आगे बढ़ रहे हैं सरकार उनकी सीम उनका नया बदल डाला वहाद तेज हो रहा है अभी बद्दाद है माई अभी बद्दाद है आपका सवाल हर्याणा में जो परिवर्तन हुआ है उसको लेकर है मेरे अनुसार में तो उनलुकर हूँ इनका लतीजा ये किसी को बदले ये कट पुतलियों की तरह बदलते हैं अपने चीफ मिनिस्टर को कहीं पर इनको वो काम कर जाता है कहीं पर नहीं करता है लेकिन मेरे ये चार सबक है as a student of politics हर्याणा से पहला सबक ये है कि BJP वो नाग है वो नाग बनता जा रहा है राजनीती में कि अगर आप उसके साथ सलगन होंगे तो वो आप ही को सबसे पहले निगलेगा यही लेसन इनके घटक दलोने चाहे वो शिरोमणी अकाली दल हो सेना हो या अब यहाँ पर जेजेपी को मिला हो यह सबसे पहले आपको निगलेंगे आपको खतम करेंगे उनके विधायत बुला लिए गर स्वेरिंग इन में उन दुष्चन चोटाला को पता ही नहीं है चुने हुए मुख्यमंत्रियों को कट पुत्रियों की तरह हटा देना चाहे वो गुजरात हो या उत्राखंड हो या हिमाचल हो या तृपुरा हो जहां पर भी हो यह उनका प्रोरगेटिव है लेकिन यह हैसियत है मुख्यमंत्रियों की चुने हुए मुख्यमंत्रियों की ये उनका कार छेत्र का दबदबा है तीसरी बड़ी बात ये मैं मनोहर लाल खटर जी के लिए कहना चाहती है और मुझे लगता है सुकविंदर तिंग सुकू जो धर्ती पुत्र थे हिमाचल के उनको निपटाने चले थे हा से हिमाचल तो नहीं हा से हरियाणा हो गया इसलिए नफरत के आधी में अंधा बनना जरूरी नहीं है अपना थोड़ा सा वर्चस वा अपनी थोड़ी सी गरिमा अपना थोड़ा सा आप में चिंतन करना चाहिए और अंत में मैं एक बात कहूंगी कि नूरा कुष्टी जो हो रही है अच्छी है ये दिखाता है कि क्या डर है भारतिये जन्ता पार्टी ने में पूरी सरकार और C.M. इसलिए बढ़दा जा रहा है क्योंकि समझ में आ गया है कि कॉंग्रस बढ़कर जीतने वाली है बहाँ पर प्रचंड जीत होने वाली है हमाँ पर ये नूरा कुष्टी चली ये नहीं साड़े-चार साल बैट कर खूम लूटा साथ में अब अलग-अलग हो जाओ कि बोट बटवारा होगा ऐसा होगा नहीं ऐसा आपने करने की कोशचे करनाटिका में भी की थी मैं तीस सेकेंड में अंजिना जी एक बात कहना चाहती है और ये थोड़ी सी व्यक्तिगत है मेरे लिए मनोहरलाल खटर ने महिलाओं पर जिस तरह की भद्दी टिपडियां की है जिस तरह की बाते उन्होंने महिलाओं के लिए बोली है कि रेप की बात तो वो औरते करती है जब उनको गुस्सा आ जाता तो वो जाके रेप का केस निकवा देती है जो जीन्स पहनती है उन्ही और का रेप होता है जब एक सरपंच ने अपना दुपट्टा अपनी आबरू उनके पैरों पे रगदी तो उन्होंने पैर मारकर उसका दुपट्टा पेग दिया था मनोहरलाल खटर वही व्यक्ती है जिन्होंने देश के अनदाताओं के लिए सडके खुदवादी उनके राह में कीले गणवादी ऊपर वाले की लाठी पड़ती बड़ी जोर से है चाहे देर हो चाहे सबेर हो बड़ी जोर से पड़ती है लाठी जिस हर्याना को आप बेरोजगारी में सबसे उपर ले आए जब रोजगार मांगा वहां के बच्चों ने तो आपने का चंद्रियान चार पर जाएगा विमान उस पर बिठा देंगे अब वो फैसला करेंगे भारतिय जनता पाटी का यह मनोहर लाल खटर या भारतिय जनता पाटी नहीं यह जो भारतिय जनता पाटी का कुशासन है उसका जवाब वहां की जनता देगी अड़ा बोड़ी अब दोते हैं देखिए साब इन्होंने यह कहा पहली महिलाओं वाली बात कहिए साब बगल का राज्य है राजस्थान वहां पे एक मंत्री थे आपके बड़े सीरियर मंत्री थे उन्होंने कहा कि अगर रेप में राजस्थान सबसे आगे तो इसलिए कि मर्दों वाला प्रदेश अरे ना अंतरात्मा जागी ना रियाक्शन होगा अब इन्होंने कहा मनुहरलाज जी के बारे में तो यह बताईए अशोग एलोज जी तो संख्या बता दिये थे उन्होंने कहा था ज्यादा तर केस रेप के फरजी होते हैं अच्छा वाइनार में लड़ाई है घजवेश साब अप देखें यह हर्याना की बात कर रही है हर्याना के इस तरह आई है दिली तो आम आदवी पाटी के साथ गठबंदन है और पंजाब में लड़ाई है घजवनूरा कुष्टी है साब ये पंजाब में असली लड़ाई है कि दिल्ली में असली लड़ाई है ये दिल्ली में असली लड़ाई है कि केरल में असली लड़ाई है ये समझने का प्रयास करना चाहिए इसलिए हम कहना चाहिए दुश्यन चौटाला की गलती तो बताईए सर्ण कि हमारा गडवन्मन टूटा गडवन्मन टूटता है आप कहां थे ज्यानी बाबा यहीं नहीं अभी और सुनिए अंजिना जी मैं छोटी सी बात का जवाब एक छोटी सी बाइट सुना कर देना चाहती हूं सब्सक्राइब गारा मार्च मतलब कल की अधर निया मानेनियी प्रधान मंत्री जी की हरियाना में थे जूमकुरक सांद को क्या है जिससे पुराना साथ रहता है पहले उनी को निपटाते हैं सावधान हो जाए सब लोग मैं दो बाते कह देना चाहती हूं इनकी बात का उत्तर देना मुझे लगता निये कि मैं जरूरी समझती हूं लेकिन कुछ तक के लग देने चाहिए पिछले 48 घंटों में दो सिटिंग MP भारतिये जंता पाटी के व्रिजेंद्र सिंग और राहूल कासवान कॉंग्रेस में शामिल हूए पिछले एक हफते में चार सिटिंग BJP MP ने जयन सिना, गौतम गंबीर, जस्वीर कौर, सनीदे और लोगों ने का हम भाया चुनाओ नहीं लड़ना चाहते पिछले एक हफते में दो लोग जिनको टिकट मिल गया, चाहे वो पेंद्र, रावत और पावंसिंग उन्होंने टिकट वापसी करके का हम चुनाओ नहीं लड़ेंगे पिछले एक हफते में कई लोगों ने राजनीती को अलविदा के दिया, उसमें एक डॉक्टर हर्शवर्दन है, एक वहाँ पर नितिन पटेल जी उन्हें का भाया, हमें टिकटी नहीं चाहिए, हमें राजनीती ही नहीं करनी, अब हम जाके कुछ और करेंगे ये एक डूबता जहाज है, अच्छा, जिस राम रहीम को बार बार पैरोल पर छोड़कर लड़कियों का उपहास उड़ाया जाता था, वो ही लड़कियां हर्याडा में आपका हिसाब करेंगी, जिन नौजवानों को खदेडा जाता था, जिन किसानों को दबदबा उनके जाता था, पीटा जाता था, वो ही हिसाब करेंगे आपका, एक साब के जहर के तसकर को हीरो बनाकर मनोहरलाल खटर जी दिखा रहे हैं, और देश के नौजवानों को कहते हैं, तुम्हें चंद्रयान पे उपर भेज़ दूगा, तो उनके हट जाने से आपके पाप नहीं ध जाता था कि एक पॉलिटिकल अनलिस्ट तूड़न के तौर पर मैं कुछ बाते करेंगे, तो एक प्योर अनलिस्ट के तौर पर आप देखेंगे, तो ये फॉमला उनके लिए काम करता हुआ साफ दिख रहा है, नमबस कह रहे हैं, अच्छा, हमको सिखा रही है, बिल्कुल ने धीमे से स्वीकरकृती भी कर ली, लेकिन देश की जनता को बेवकूफ समझना छोड़ दी जो, तीन बाते कहूंगी यहां पर, आप साड़े चार साथ तक पहले गड़बंदन चलाइए, मिलकर लूटिये, उसके बाद अलग हो जाईए, कईयम अलग-अलग मैदान में, जिन जाटों को आपने पिटवाया है, जिन किसानों को आपने दोड़ा दढ़ा कर लाठी चार्ज कराया, जिनके रास्तों में कीले गड़वाई है, वो गड़बंदन टूटने से आपके साथ आजाएंगे, या दुश्यन चोटाला के साथ चले जाएंगे, लोग दुश् लिजेगा, आप मेरी बात लिख कर रख लिजे, एक और बात कहूंगी, यहाँ पर मंडल कमिशन का जिकर किया गया, 7 अगस्त 1990, भारतिय जनता पाटी ने विश्वनात प्रताप सिंग की सरकार से समर्थन वापस लिया, पता है क्यूं? क्यूंकि उसी दिन उन्होंने मंडल कमिशन की रिपोर्ट को स्विकार किया था, उसको एकसेप्ट किया था, यह रेजर्वेशन के खिलाफ थे खत्म, बाइबाई, टाटा, गुडबाई, गया